Hi everyone, I am back. So मैं फाइनल पार्ट जो Loch Lomond का मेरे पास था <laughs> मैं वो लेके आ गई हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ आज यहाँ बारिश हो रही थी बहुत, तो बस अब सोचा कि आज तो वीडियो डालना ही है, जैसे भी डालना है Part 3 का। तो ये Part 3 था कि जैसे कि मैंने आपको लास्ट वाले Part 2 में बताया था कि ये Cameron Lodge है एक, जिसके अंदर आप जाके आप वॉक कर सकते हो, बहुत ही अच्छी सीनिक ब्यूटी है। तो ये उसी का पार्ट है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जो मैंने आपको तुरंत दिखाया, जहाँ पे अभी तुरंत गाड़ी गई थी, वो लॉज का एक पार्ट है। और इस साइड में रिवर है जो लॉक, लेक, लेक को यहाँ लॉक कहते हैं, जैसा कि मैंने बताया था। आप देखिए कितने सारे वहाँ पे ना, अ, ये थे, उम, उम, बोट्स थे। अभी आपने यहाँ पे कुछ वो देखे, कॉटेजेस देखे, तो ये सब, अ, इन्हीं का पार्ट है, ये Cameron Lodge का। और ये इनकी प्राइवेट property है, तो आप यहाँ जाके आपको कुछ भी करना है, फिशिंग करना है या कुछ करना है, तो यहाँ पे आप ये, ये सब कर नहीं सकते। अगर आप यहाँ पे स्टे कर रहे हैं तो आपको अलाउड है। थोड़ा सा मैंने इसके बारे में रिसर्च किया था तो मुझे पता चला। एंड एनी how यहाँ पे रा-, शाम को देखा हमने, नोटिस किया ना, बहुत सारे लोकल्स यहाँ पे वॉक करने आते हैं, काफ़ी टूरिस्ट आते हैं एक्चुअली यहाँ पे वॉक वगैरह करने के लिए। तो और ये जगह इतनी अच्छी थी ना, मतलब यहाँ पे इतनी, एक तो ठंड बहुत थी, बहुत ज़्यादा ठंड थी, जैसा कि आप देख रहे हो। मैंने लास्ट वाले में बताया था कि मेरे हाथ एकदम कांप रहे थे, फिर भी मैंने <laughs> ट्राई किया था बनाने का कि नहीं चलो मुझे दिखाना है, because ये बहुत अच्छी जगह थी। और अगर आप लोग कभी स्कॉटलैंड आ रहे हो तो आपको Loch Lomond ज़रूर जाना चाहिए, Balloch होके। तो ये मैं बस थोड़े से पानी के पास जाके आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि कितने सारे यहाँ पे बोट्स हैं। I think close to 50-60 boats थे जो एक साथ सब खड़े हुए थे। तो मैं आपको थोड़ा सा let me let me let me go, या यहाँ से मैं आपको थोड़ा दिखाती हूँ। ये देखिए कितने सारे बोट्स थे और इतना अच्छा लग रहा था कि हाँ, इतना धूप नहीं निकली हुई थी फिर भी इतना अच्छा लग रहा था ना देख के। और पानी को देख के तो वैसे बताया मैंने आपको कि आप देखो कितनी क्लीन वाटर है, because वो ब्लैक सॉइल है तो थोड़ी ब्लैक दिख रही है, वरना वाटर वाज वेरी क्लीन, बहुत ज़्यादा क्लीन थी। बहुत सारे डक्स थे जो वहाँ पे नो तैर रहे थे, अच्छा लग रहा था उनको देख के, स्वान थे काफ़ी। और ये मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाती हूँ, देखिए कितने प्यारे प्यारे बोट्स हैं ये सब ना, मैं मतलब मैंने तो ऐसे नहीं देखे कभी, तो मेरे लिए तो फर्स्ट टाइम था। फिर हम वहाँ से थोड़ा सा आगे चल पड़े, मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे ना, तो राइट साइड में मेरे लॉक है, जो रिवर है वो कंटिन्यू हो रहा है। लेफ़्ट साइड में सारी Cameron Lodge की प्रॉपर्टी की सारे कॉटेजेस, आपका उनके रेस्टोरेंट्स, आ, फिर उनके गोल्फ कोर्स, उनका ये स्विमिंग पूल, उनका बॉल रूम, ये सब है। तो मैं ये सब आपको दिखाते हुए जाऊंगी।
तो अभी फ़िलहाल हम बस वॉक कर रहे थे आगे आगे कि मुझे दिखा, अगर आप देख सकते हो अपने लेफ़्ट साइड में। तो अभी मैं पहले आपको राइट साइड दिखाती हूँ। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सारा जो मैंने जो भी आपको बोट्स दिखाए वहाँ थोड़े से पास जाके, और ये लेफ़्ट साइड में आप देखिए सारे कॉटेजेस हैं। अब आप ये कॉटेजेस आप देखिए कितने सुंदर है, ये individual individual cottages है। एंड I think जहाँ तक जो मैंने देखा यहाँ पे आपको you know two bedroom, three bedroom, four bedroom के हिसाब से सब मिल जाता है। It's just that इसकी बुकिंग इतनी जल्दी हो जाती है कि थोड़ा सा you know मतलब ट्रैक करना वो डिफ़िकल्ट हो जाता है। Eight nine months advance booking हो जाती है। तो because जैसे uh, ऐसे अगर आप दिल्ली में रहते हो तो आप कैसे चले जाते हो शिमला मनाली, तो ये ग्लासगो से ये सबके लिए ये जो Loch Lomond है, Balloch है, ये यहाँ के लिए एडिनबरा हो गया, ये यहाँ के लिए शिमला मनाली है। लोग बस वीकेंड पे निकल जाते हैं। तो आप ये देखिए कितने प्यारे प्यारे कॉटेजेस हैं। थोड़ा सा हिल रहा है camera, I am really sorry for that. Next time से I have like अब मैंने उसके लिए जुगाड़ कर लिया है, वो नहीं हिलेगा अब। तो ये वाले में आप थोड़ा सा कर लो। पर आप देखो कितनी प्यारी प्यारी कॉटेजेस हैं। कार खड़े थे, काफ़ी फैमिलीज आई हुई थी because weekend था। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए एक, एक ये कॉटेज था। और ये था यहाँ पे ये फिशिंग वाला, जहाँ पे मतलब ये बोट, यहाँ पे आप जाके बोट ले सकते हो। और ये कार खड़ी थी, मुझे इतनी प्यारी लग रही थी ना ये, I think बहुत पुरानी कार है, मेरे को नहीं पता कौन सी, अगर आपको पता होगी तो आप बताना। मैं तो वो बोट को छोड़ के मैं इसे ही कैप्चर कर रही थी, मुझे बहुत प्यारी लगी ये कार। पर आप ये देखिए पूरा यहाँ पे आप, ये लॉक था, ये जो भी यहाँ पे स्टे कर रहे हैं उनके लिए है। ये एक छोटी सी कैफ़े थे यहाँ पे, कैफ़े में मतलब लोग थे अंदर पर इतनी भीड़ नहीं थी। जो भी यहाँ पे स्टे कर रहे वही मोस्टली आते। आप भी जा सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं है कि अगर आप वॉक करने आओ तो आप नहीं जा सकते हो, आप भी जा सकते हो। तो छोटा सा ये था। प्लस मुझे इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगा, dark blue and light blue में करके इन्होंने किया हुआ था। फिर हम आगे चल पड़े। काफ़ी बड़ी property है ये, बहुत बड़ी property थी and it was so amazing. Walk करके जो एयर था उसको ब्रीथ करके ना, कहते हैं कि स्कॉटलैंड की एयर और water one of the purest है वर्ल्ड में। लाइक लिटरली यहाँ पे जब हम ब्रीथ कर रहे थे ना एयर, तो मतलब ऐसा लग रहा था ना कि जान आ गई। इत, आ, इतने देर से वॉक कर रहे थे हम, फिर भी हमें इतना अच्छा लग रहा था यहाँ पे वो एयर को लेके। It's like ना आपके पूरे जो आपके जितने भी सेल्स हैं ना बॉडी में, आपके जितनी ब्लड है सब रिवाइव हो गए, आपका पूरा बॉडी का नर्वस सिस्टम रिवाइव हो जाए, ऐसा हो गया था। तो it was so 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 beautiful experience. Spiritually बहुत अच्छा लग रहा था मुझे यहाँ पे जाके, because I am a spiritual person, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ पे जाके। तभी आपने देखा, मैंने आपको दिखाया थोड़ी दूर में कॉटेजेस थे, अभी यहाँ देखिए फिर से बीच में थोड़ा सा प्लांट्स वगैरह था, थोड़े से बेयर लैंड थे और फिर से कॉटेजेस स्टार्ट हो गए। तो ये सब उन्हीं के कॉटेजेस हैं। यहाँ पे जो लोग यहाँ पे स्टे भी करते हैं उनके भी कॉटेजेस हैं यहाँ पे, जैसे जो शेफ़ हो गए, जो रूम सर्विस वाले हो गए, या बटलर्स हो गए, या शॉफर्स हो गए, सबका है यहाँ पे। तो ये हम आगे चल पड़े थे। तो यहाँ पे देखिए आप, ये एक और एक छोटी सी उन्होंने मिनी मिनी बना रखी थी कॉटेजेस जहाँ पे आप जाके स्टे कर सकते हो। तो it was very beautiful, very beautiful. और हर एक का एंट्रेंस अलग था। एक मेन एंट्रेंस था जहाँ से हम एंटर किया था हमने, अगर आपने रिमेंबर होगा आपको पार्ट टू में। और ये इसमें अंदर जाके हर एक कॉटेजेस का छोटा छोटा सा फिर से एंट्रेंस पॉइंट है जहाँ पे आप रुकोगे। Again it depends on the you know, जैसे कि अगर आप किसी भी होटल में स्टे करते हो तो डीलक्स रूम होते हैं, स्टैंडर्ड रूम होते हैं, फिर क्वीन होता है, उस तरह से यहाँ पर भी डिफरेंट कैटेगरी ऑफ कॉटेजेस है जिसको आप अवेल कर सकते हो। तो अब ये, ये, ये वाला एरिया मुझे बहुत अच्छा लगा। आप यहाँ पे छोटे छोटे बेंच बेंचेस देख रहे हो, राइट? तो जो बेंचेस है यहाँ पे ये किसी न किसी को डेडिकेट किया हुआ है। किसी किसी के फैमिली ने अपने फादर को, अपने मदर को जो pass, you know the one who has passed away, तो उनकी मेमोरी में ये सारे यहाँ पे आ, ये चेयर्स लगाए हुए हैं और आप वहाँ पे जाके पढ़ सकते हो। उन्होंने उस पर लिखा हुआ है कि ये किसके लिए है, कब यहाँ पे किया गया और क्यों उन्होंने यहाँ पे लगाया हुआ है। तो हम जैसे ही आगे बढ़ रहे थे ना तो लेक थोड़ा और पास आते जा रहा था और यहाँ पे ये बड़ा अच्छा लगा मुझे। I think यहाँ पे वो जो आप सीधे देख रहे हो ना, I think वो चैपल था और वहाँ पे शायद शादी हो रही थी। We were not sure, हम गए नहीं अंदर, हमने बाहर से ही देखा। ये इधर जो आप आ, ये राइट साइड में आप देख रहे हो, ये तो नहीं, लेफ़्ट साइड में सॉरी, ये पूरा ये था रेस्टोरेंट जैसा था और इसमें भी स्टे करने का था। और वो वाली शायद चैपल थी, वहाँ पे शायद शादी हो रही थी। आप ये देखिए एरिया कितना प्रिटी लग रहा है। आगे जाके ना फिशिंग कर सकते हो, यहाँ पे एक पूरा वहाँ पे डॉक है, आप वहाँ पे खड़े होके फिशिंग कर सकते हो। तो वो बंद था जब हमने ट्राई किया जाने का, पर हाँ यहाँ पे ये बड़ा ही प्रिटी लग रहा था हमें ये पूरा एरिया। और मतलब हाँ पेड़, अगर जब आप समर्स में आओगे ना, मे बी जब यहाँ पे पूरा अच्छे से वो ग्रीनरी आ जाएगी, वो जब भी आप पेड़ देख रहे हो सब बेचारे अभी पतझड़ है, कुछ एक भी लिव्स नहीं है, कुछ नहीं है। पर जब आप समर्स में आओगे ना तो यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे अभी स्प्राउट होना स्टार्ट हो गया, स्प्रिंग यहाँ पे आ गया है तो स्प्राउट होने स्टार्ट हो गए, धीरे धीरे आ रहे हैं ट्री जो हो रहे धीरे धीरे ग्रीन हो रहे, तो और भी अच्छा लगेगा। तो आप अगर आपको आना है ना तो आप अप्रैल से जून के बीच में आओ Scotland, and you will enjoy it, बहुत अच्छा है। और हाँ ये मतलब विंटर का भी अपना ही मज़ा है, हम यहाँ रहते हैं तो हम आ गए, तो हमने सोचा चलो देख लेते, चलो विंटर है जो भी है, सैटरडे संडे था तो हम निकल गए, पास ही है जैसे आपको दिखाया मैंने, ट्रेन से हम पकड़ के एक घंटे में आ गए थे यहाँ पे। तो ये आप जो एरिया देख रहे हो यहाँ पे पूरा स्विमिंग पूल वगैरह है, लॉबी है, मेन एरिया यही है Cameron Lodge का जो रिसेप्शन वगैरह है। यहाँ पे वो जो वार्म हीटर वाला जो स्विमिंग पूल है वो भी था अंदर। तो वो जो आप देख रहे हो वो फिशिंग डेक है जहाँ पे आप जाके फिशिंग कर सकते हो, पर वो लॉक था। Again it's not for everyone, it's only for the people who are staying in the property. Plus आप ये डेफोडिल्स देखो, आपको हर जगह ये देखने मिलेगी और वेरियस कलर्स में आपको देखने मिलेगी।
तो हम बस अब आगे बढ़ चले थे, इतना अच्छा लग रहा था ये देखने में। हम सोच रहे थे यार कि पहले पता होता तो क्यों नहीं, हम भी कुछ बुक कर लेते। तो यहाँ पे एक रेस्टोरेंट था, ये रेस्टोरेंट काफ़ी अच्छा था, अगर आप आओ कभी तो आप ट्राई कर सकते हो। डक बे करके नाम है रेस्टोरेंट का। आप और होटल और रेस्टोरेंट दोनों हैं, छोटा सा है विद इन कैमरन के अंदर एक ये छोटी सी है। I don't know ये कैमरन वालों की है या किसी की है, बट ये बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी वाइब आ रही थी, लोग डांस कर रहे थे अंदर और you know खाना बड़ा अच्छा था। तो और यहाँ पे ये मतलब एकदम आप जब अंदर घुसोगे ना डायरेक्टली आपको आगे पूरा Loch Lomond का जो पूरा लेक है विद the mountain आपको वो दिखाई देगा। तो हमने अंदर कुछ बनाया नहीं है, मैं आपको ऐसे बाहर से ही दिखा देती हूँ। तो ये पूरा इसको डक बे कहते हैं। अगर आप सर्च भी करोगे, अगर आप कभी आ रहे हो Loch Lomond तो आप सर्च कर लेना डक बे, तो आपको ये Cameron Lodge के अंदर से ही ले आएगा। तो आप पूरी property भी देख लोगे और आप यहाँ पे भी पहुँच भी जाओगे। तो ये पूरा एक एरिया बड़ा अच्छा लगा और ये पूरा एक पूरा सही सा एरिया था। यहाँ पे वो बोल रहे थे यहाँ पे कुछ you know play वगैरह जो भी खेलते हैं लोग, क्योंकि यहाँ पे लोग फुटबॉल बहुत खेलते हैं तो रग्बी बहुत खेलते हैं, तो उसके लिए वो एरिया था। और हम बस आगे बढ़ चढ़े और हमने देखा कि यहाँ पे कोई ग्रुप था और लेडीज़ का पूरा ग्रुप था, एक वीमेन ग्रुप था और वो लोग बहुत अच्छे से पता नहीं कुछ तो कर रहे थे। तो मैंने बनाया नहीं वीडियो उनके ऊपर, मुझे पता नहीं था कि अच्छा लगेगा नहीं लगेगा, but they were dancing, fire था उनके वहाँ पे और they were dancing with that. तो मैंने बस उससे आगे हम चल पड़े और बस ये जो एरिया था आप देखिए कितना प्रिटी लग रहा था ना। और यहाँ पे हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही थी, लग ही नहीं रहा था लेक, ऐसा लग रहा था कि सी है ये कोई। तो हम जैसे जैसे आगे जा रहे थे इतना सुंदर, यहाँ पे भी कैफ़ेज़ और रेस्टोरेंट्स अच्छे अच्छे हैं और सुंदर सुंदर छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से होटल्स हैं। And I am for sure वो Cameron Lodge के नहीं है, वो individual जो यहाँ के ओनर्स हैं उनका है शायद, जिन्होंने पूरी बीच में जो उन्होंने अपना नहीं दिया, उन्होंने अपना जो भी उनका घर था उसको कन्वर्ट कर रखा है इन उनको उस तरह से I think वही था वो, because वो Cameron Lodge का तो नहीं था, because उनकी एक पर्टिकुलर ब्रांड कलर्स थी जो हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिली। ये सब individual houses हैं, I think जो property owners है वो individual owners है, it's not from the Cameron Lodge. तो हम जैसे आगे बढ़ रहे थे काफ़ी लोग आए हुए थे एंड यहाँ पे आप वहाँ पे देख रहे हो वो वाइट कलर की जो छोटी सी घर है वो वो एक ये इन है और कैफ़े है। बड़ा सुंदर लग रहा था बाहर से देख के और साइड में तो आप देख ही रहे हो कितना प्यारा सा व्यू है। तो बस यही था। अब हम वापस चल पड़े क्योंकि हमारी ट्रेन थी, फिर रात हो जाता ग्लासगो पहुंचने में, तो हम बस निकल पड़े यहाँ से। और आप देख सकते हो मतलब ये एरिया बहुत अच्छा था। आप जाओ, आप बस वॉक करो, आप बस एक मतलब तीन चार घंटे and you will just enjoy this place. तो हम यहाँ पे हमने इंजॉय किया, हम वापस चल पड़े यहाँ से और हमें क्योंकि पहुँचना था घर, क्योंकि अगर रात हो जाता तो फिर यहाँ पे आ, मतलब हमें पता नहीं था कि ऊबर वगैरह मिलती, क्योंकि हमने ट्राई किया था ऊबर वगैरह नहीं है, तो आपको वॉक करके ही मोस्टली यहाँ पे कवर करना होना होता है। तो हम बस वही कर रहे थे।
तो हाँ अब ये था part three. I hope you enjoyed it and आप please like comment and subscribe कर दीजिएगा। और ये जो आप पीछे में देख रहे हो ये Loch Lomond ही है। और please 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 you know next जो वीडियो आएगा उसके लिए आप वेट करिएगा और देखिएगा। And thank you so much.